दो दोस रहते थे, उनके नाम थे नेकी राम और फेकु राम नेकी राम बहुत ही नम्र और दयालू था जबकि फेकु राम बहुत ही मतलबी और जूटा था एक दिन दोनों दोस पैसा कमाने शहर निकले उन लोगों ने बहुत मेहनर किये और कम समय में उन्होंने बहुत पैसा कमाया जैसे ही वो गाउं जाने के लिए निकले फेकु राम के मन में एक विचार आया क्योंना हम अपना धन इस बेड की खोगले में चुपाते और जब हम दोनों सुभा लोटेंगे तो सारा धन अपने साथ ले जाएंगे नेकी राम तयार हो गए और दोनों अपना सामान चिपा कर गाउं के ओर निकल पड़ें फेकु राम आधी राग को जंगल पहुँचे और सारा धन चुरा लिया दोसरी दिल जब दोनों दोस धन लेने चकर पहुँचे तो उन्हें कुछ नहीं मिला तुमने मेरा पैसा चुराया है पर मेरे पास नहीं है मेरा पैसा भी चुरी हो गया है नेकी राम ने चुरी से इंकार किया पर भेकु राम उसे सरबंच के पास ले गया और बोला ये चुर है मेरी मदद कीजिये हमने धन जो छुपा रखा था वो इसने चुरा लिया है तुम ये कैसे कह सकते हो मेरे पास इसका सिर्फ एक सुबूत है और वो कौन है वो धेव दूर छोस बेड में रहते हैं हमें उनसे पूछना चाहिए सब लोग पेड के पास पहुरे और फेको राम सोर से बोला ओ इस पेड में रहने वाले देव दूर कि मैं बताईए कल रात क्या हुआ था नेकी राम कल रात यहां आया था और सारा धन जो यह रखा था चुरा कर ले गया है नेकी राम भचका रह गया